नमस्कार फ्रेंड्स ओनलेंटेक सब पुचिंदी में एक बार फिर से आपका स्वागत है लाल से लिखे सस्क्राइब वटन को क्लिक कर लें और इस चनल को सस्क्राइब कर लें चली वीडियो को सुरू करते हैं इस युड में हम बात करने वाले हमारे चैनल पर एक जो क्वेस्चन है एनी टाइम जो है हमारे चैनल पर कमेंट सेक्षन में पूछा जाता है वह है दिमेट्ट सक्सेश का हम क्या करें उसका insult कैसे करें और कितने बाद हो सकता है तो उसी के बारे में पूरा विश्तार पूर्वक्स वीडियों में बात करने वाले हैं तो चली वीडियों को सुरू करते हैं सबसे पहले G-State में हमें डिमेट सेक्सेज हुआ है हमारा ट्रांजक्शन IMPAS तो यहाँ पर अपने report में हमें check कर लेना है support दर जैसा कि हम anytime आपको बताते आए हैं कि जो इडिमेट सेक्सेज होता है IMPS उसको 72 घंटे का आप जो है customer से timing ले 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 यगर उसका 72 घंटे के अंदर जो है जीस account में पैसा डाला है उस account में अगर नहीं गया है उसके बाद हमार CSP outlet पर वह आए अगर वैसे में अगर 2-3 दिन बात कोई customer आता है कि वह इसका जो पैसा है वह credit नहीं हुआ है उस account में तो उस account का simply हमें report को open कर लेना है यहाँ पर हमने open कर रखा है यहाँ पर देख सकते हैं और यहाँ पर डिमेट सक्सेज हुआ है यह transaction तो यहाँ पर simply हमें कुछ नहीं करना है यहाँ पर देखिए 110 रुपया with जो है charge यहाँ पर डिमेट सक्सेज में गया हुआ है तो यहाँ पर जो reference number है उसको आपको copy कर लेना है जिसको मैंने security region से यहाँ पर delete कर दिया है तो इस reference number को simply आपको copy कर लेना है copy करने के बाद वापस अपने portal पे आना है और refund IMPS option में हमें जाना है यहाँ पर आपको refund IMPS का एक option मिलता है यहाँ पर आप देख सकते है reference number यहाँ पर डालने का option आ जाता है तो simply जो अभी number आपको हम reference number copy करने के लिए बताया थे report में उस reference number को यहाँ पर copy करके हम जैसे ही paste करेंगे तो कुछ इस तरह से detail open हो जाएग तो डिमेट सक्सिस होते टाइम जो भी हमने fingerprint capture किया था वही fingerprint हमें यहाँ पर देना है तो यहाँ पर simply हम capture पर क्लिक करेंगे capture पर जो भी fingerprint customer का हम लिए हैं तो उसका हमें ले ले लेना है और इसको fingerprint capture हमें कर लेना है तो यहाँ पर बहुत सारे लोग comment करते हैं कि जो है उनका fingerprint fingerprint capture नहीं हो पा रहा है तो आप जो है बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि जल्दबाजी में जो है माल लीजे किसी का right hand का finger मांग रहा है तो वो left hand select करके दे देते हैं तो ऐसे में आप जो है exchange finger करके वहाँ पर try कर लीजेगा आपका finger change हुआ रहता है इसलिए भी fingerprint आपका capture नही OTP जाता है उस OTP को यहाँ पर हमें डाल लेना है और डालने के बाद जो है उसके बाद नीचे capture code यहाँ पर जो दिया हुआ है उस capture code को हमें डाल लेना है डालने के बाद simply हमें कुछ नहीं करना है submit कर देना है submit करने के बाद जो है हमारा IMPS जो है और refund हो जाता है यहाँ पर हम कुछ इस तरह से सम्मिट कर देंगे जैसे ही सम्मिट कीजिएगा तो यहां पर जो हमारा IMPS देखिए यहां पर IMPS refund receipt यहां पर हो जाता है उसके बाद जो है इस परची को हमें print कर लेना है print करने के बाद customer का हमें sign लेना है sign लेने के बाद जो है उसका जो हमें transaction register पर maintain करके हमें दे देना है तो यहां पर आप जो है इस report बहुत सारे लोग को सोचते हैं कि इसको हमने time out यानि कि हमने IMPS refund किया और बहुत सारे लोग जो जा करके report में check करते हैं और scroll डानू करके नीचे आते हैं तो वहां पे जो है कोई भी IMPS refund का यहां पे transaction नहीं दिखाता है तो ऐसे में आपको हम बता देना चाहते हैं कि जब भी आप किसी का भी IMPS refund करेंगे तो सबसे top में वो चला जाता है तो ऐसे में जो भी आप IMPS refund करते हैं वो बिल्कुल टॉप पे चला जाता है पहले नमबर पे चला जाता है वहां पे अपना चेक करके आप पैसा जो है customer को आपस कर सकते हैं तो इस वीडियो में इतना है अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी एची लगई हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, सेर करें और इस चैनल पर पहली बा आ रहे हैं तो वीडियो कर निचेला आद सल के subscribe बटन को क्लिक करके इस चैनल को ज़रू subscribe करें ताकि इसी तरह का मातपूर्ण वीडियो आपको मिलती रहे तब तक के लिए थाइंक्यू धन्यवाद मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह का मातपूर्ण अपडेट के साथ